Hello ma'am, what's up ma'am?
Hi Bhumika.
Okay, तो आ, एक बात कहनी थी, मतलब आप आए हमारे यहाँ पर, यहाँ पर तो ये कहूँगी कि कहते हैं कि मन चंगा तो कटौती में गंगा और मन चंगा तो जग चंगा, लेकिन क्या करें जब ये मन चंगा ना हो, then what, तब क्या होता है, तब क्या होना चाहिए? और तो इस बारे में आज हम जानने वाले हैं और बहुत बहुत you know Hardik welcome है आपका आज Desh Rojana डेट रोज़ाना के चैनल पर। मेरा नाम भूमिका है, मैं होस्ट हूँ आज की, और मेरे साथ तो very beautiful, oh my god, so lovely, charming, elegant personality today in our studio, doctor Leena Ralhan Kashyap. तालियों के साथ स्वागत आपका मैम, कैसा लग रहा है आपको आकर?
Thank you Bhumika. नमस्कार viewers and thank you Desh Rozana. Thank you Bhumika for having me here. So मुझे obviously I have a very good feel because, uh, मैं पहले भी Desh Rojana पे आई हुई हूँ and then yes the channel is really growing well, so I am happy for Desh Rozana.
ji
I am happy to be here and thank you.
या Uh, so it's a pleasure pleasure for me to have you here today with me. और uh, आप फाउंडर हैं Kaizen healer clinic greater Faridabad में, और you know मतलब जैसे मैंने सुना कि आप एक हीलर हैं, आप हीलिंग पे काम कर रहे हैं, wellness पे काम कर रहे हैं, तो I was like कि ओ my God, आज तो बहुत कुछ जानने और सीखने को मिलने वाला है, है ना? और मैम होता क्या कि हेल्थ और wellness ये दो चीज़ अलग अलग है, इन पे हम बात करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आप कुछ और कहना चाहें हमारे दर्शकों को तो आपका स्वागत है।
Uh, भूमिका, फर्स्टली मैं खुद को थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देती हूँ।
बिल्कुल
Uh, मैं डॉक्टर लीना रल्हन कश्यप हूँ और, uh, it's been 15 years I have been, uh, operationally heading corporate hospitals Faridabad के, और मैं Kaizen healer a health and wellness centre की, uh, फाउंडर और मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ, जो हम ढाई साल से ग्रेटर फरीदाबाद में चला रहे हैं। और भूमिका, ये, uh, अकेला wellness सेंटर है फरीदाबाद का जो हेल्थ और wellness दोनों पे काम कर रहा है, जिसके बारे में हम एक्चुअली आज बात करने वाले हैं।
जी, दोनों पे काम कर रहा है। या and that is so beautiful, सच में ये जान के मुझे बहुत खुशी हो रही है बाय हार्ट। <laughs> और मैम तो बात करते हैं कि you know लोग समझ लेते हैं कि हेल्थ और wellness जो दो चीज़ें हैं, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन हम मानते हैं कि दोनों एक ही हैं। मतलब अगर हमें कोई तकलीफ़ है, कोई बुखार है, पेन है, वो हील हो गया तो हम स्वस्थ हैं। क्या ऐसा एक्चुअल में यही होता है या फिर कोई डिफरेंस है दोनों के बीच में?
आ, भूमिका देखिए, हमें सबसे पहले ये समझना है कि हेल्थ और wellness का डिफरेंस क्या है।
हम्म क्या है? हाँ
तो अगर हम शुरू करें पहले wellness से, सो अगर हम देखें wellness क्या है, सो wellness जो है ये हमारा एक एक वे है अपने लाइफस्टाइल को बेटर करने का।
हाँ बिल्कुल।
जैसे अगर हम देखते हैं तो हमारी खुद के लिए कुछ ज़िम्मेदारी है। We have self responsibilities we can say that so we choose our healthy lifestyle हम अपने लाइफस्टाइल में कुछ बेसिक चेंजेस करते हैं जिससे हम लोग अपनी वेलनेस पे काम करते हैं ताकि हम अपनी हेल्थ को मेंटेन कर सकें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
और हमें लगता है कि वेलनेस बहुत ही एक मॉडर्न uh, वर्ड है। You know it's a modern word of saying talking about wellness so नहीं wellness is not a modern word wellness comes from our ancient culture you know उस पर अगर हम देखेंगे, अगर हम स्टडीज़ करें और हम देखते हैं खुद तो हम देखेंगे कि होलिस्टिक और प्रिवेंटिव हेल्थ पे पुराने ज़माने से काम होता आ रहा था।
हम्म। हम्म। या।
So this is what exactly is wellness where हम बाय चॉइस अपने लाइफस्टाइल में, अपने लाइफ में कुछ चेंजेस करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और अगर हम समझे हेल्थ ज़्यादातर वेलनेस को हेल्थ से कंफ्यूज किया जाता है।
जाता है हाँ।
ज़्यादातर लोगों को लगता है कि वेलनेस का मतलब है हेल्थ या वेलनेस का मतलब है वेलबींग या हैप्पीनेस सो वेलनेस का मतलब ये नहीं है हाँ?
वेलबींग हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म मतलब ये बहुत शॉर्ट मीनिंग हो गया कि हमने बहुत संक्षेप में इसको बताया। या।
राइट राइट और अगर हम हेल्थ को देखें तो हेल्थ का मतलब लोगों को लगता है सिर्फ़ डिज़ीज़ मुक्त होना। I don't have any बीमारी, इसका मतलब मैं हेल्दी हूँ।
मैं तो हेल्दी हूँ।
<laughs> ऐसे वाला हेल्दी हम बात नहीं कर रहे हैं।
या।
<laughs> सो, अगर हम हेल्थ की बात करते हैं भूमिका तो हेल्थ का मतलब होता है फ़िज़िकल even mental and even social ये तीन सेगमेंट्स हैं जो हेल्थ को हेल्थ के अंदर आते हैं और हेल्थ और वेलनेस को हम अंडरस्टैंड बेटर करें।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। या। हम्म। हेल्थ के अंदर आते हैं। यस।
अगर जैसे if we understand by a small example so जैसे हेल्थ है health is more over more pathogenic जैसे हम बात करते हैं बुखार की या पेट दर्द की जैसे बुखार है तो बुखार क्या है?
हम्म हम्म। हम्म।
uh, अगर हम हेल्थ पॉइंट ऑफ़ व्यू देखेंगे तो will go on the diagnosis part and then will go on the treatment part so how you understand it better बहुत लेमैन अगर हम बहुत ईजी व्यूअर्स को समझाने के लिए बात समझाएँ।
hmm hmm hmm. जी।
सो, अगर हमें बुखार है या पेट में दर्द है बुखार में ये देखा जाएगा वायरल है डेंगू है मलेरिया है टाइफाइड है तो उसके अकॉर्डिंग हमें दवाइयाँ दी जाएगी।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
पेट दर्द है जनरल पेट दर्द है इन्फेक्शन है गैस्ट्राइटिस है क्या है? This is all health जो हमारा वेलनेस है वेलनेस काम करता है उसके प्रिवेंशन पे।
हाँ। health. हम्म।
लाइक uh, like अगर हमें पेट में दर्द है तो वो हमने हेल्थ पॉइंट ऑफ़ व्यू ठीक कर लिया दवाइयों से लेकिन हम उसके प्रिवेंशन पे काम करेंगे ताकि आने वाले टाइम में वो पेट में दर्द वापस ना हो।
जी। ना हो।
So that is where we talk about wellness
yes. hmm. तो यहाँ पे मुझको समझ में आ रहा है कि हेल्थ का मतलब वो है कि जब हमने कोई पर्टिकुलर बीमारी को दवाई दे के ठीक कर दिया और वेलनेस वो हुआ जब हमने रूट को पकड़ के उसको cure किया, उसकी जड़ ही खत्म कर दी कि अब ये दोबारा हो ही नहीं सकता।
yes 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 and moreover अगर हम uh, देखें जैसे कि मैं आपसे जो बात कर रही थी हेल्थ और वेलनेस का भूमिका जैसे हम लोग अगर हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो अच्छा बताइए डिप्रेशन क्या है?
हम्म।
Depression is a part of no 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 no, you are wrong in this.
Depression is wellness. हाँ, Oh my God.
Depression is a part of health. कैसे? क्योंकि ये एक बीमारी है।
हाँ, ये बीमारी है, बीमारी तो है, हाँ।
यस, डिप्रेशन अगर हम देखें everything is mind game, राइट?
हम्म। या और माइंड बड़ा लोचा क्रिएट करता है, ये बात तो है। Everything is depend on mind ना।
Yes, so अगर हम बात करते हैं माइंड की तो अगर हम हेल्थ और वेलनेस को इस एग्जांपल से समझने की, बेटर समझने की कोशिश करें, जैसे डिप्रेशन है, डिप्रेशन इज़ हेल्थ, ठीक है, लेकिन जैसे मुझे स्ट्रेस है या आपको स्ट्रेस है, आई थिंक आज की डेट में सबको स्ट्रेस है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। सबको स्ट्रेस है या।
So stress is a mode, stress is a mode, I mean stress हमारे एक तरह से हमारी मूड है ये, जो मुझे स्ट्रेस हो गया।
हम्म। जी।
अगर स्ट्रेस कुछ घंटे रहता है तो इसका मतलब वो मेरा टेम्परामेंट बन जाता है, और अगर वो टेम्परामेंट रहता है तो वो मेरी पर्सनालिटी का पार्ट बन जाता है।
बन जाए, हाँ। हिस्सा बन जाता है, यस।
यस, और अगर वो मेरी पर्सनालिटी का हिस्सा बन गया, इसका मुझे डिप्रेशन हो चुका है।
हाँ।
सो डिप्रेशन तो मैं एक दिन में मुझे डिप्रेशन नहीं हुआ है, डिप्रेशन मुझे हुआ है।
नहीं नहीं नहीं, मैंने इस पे रेगुलर प्रैक्टिस करी है।
Yes.
<laughs>
So you have been into that stress for a very long period, maybe for a month, maybe two months, maybe more than that.
या।
तो आपका जो वो स्ट्रेस था, अगर आप उसे मैनेज कर लेते अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस करके, वो वेलनेस का पार्ट होता।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
तो अगर आप अपनी वेलनेस पे काम करेंगे, उस स्ट्रेस पे काम करेंगे, तो आपकी हेल्थ कभी ख़राब नहीं होगी।
नहीं होगी।
इसका मतलब आप कभी डिप्रेशन में नहीं जाओगे।
नहीं जाएँगे।
That is how actually the real world is, you know.
वाह।
There is a bridge between uh, uh, health and wellness. Uh, जैसे कि भूमिका, मैं एक हेल्थ इंडस्ट्री में रही हूँ पंद्रह साल तक।
हम्म हम्म हम्म।
सो, मुझे पता था कि इस हेल्थ की प्रॉब्लम्स के लिए लोग हॉस्पिटल आने वाले सभी लोग ब्रिज के दूसरे किनारे पे अगर अपनी वेलनेस पे काम करेंगे, जो हम नहीं कर रहे थे usually, so that was what was required and that is how my journey began.
नहीं करते। hmm hmm hmm,
दस साल पहले जब मुझे हेल्थ इश्यूज होना शुरू हुए और धीरे धीरे मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि मुझे वेलनेस पे काम करना है।
जी। हम्म, बिल्कुल।
सो दैट इज़ हाउ हमें सबको ये डिसाइड करना है कि हमें अपने वेलनेस पे काम करना है, may it be me, may it be you. So it all of us, we have to work on a wellness.
या। हम्म हम्म हम्म। तो वेलनेस की आपने बात बताई, तो मुझे लगता है कि कैसे कोई स्टार्ट करे फिर वेलनेस को प्राप्त करना।
प्राप्त करना, okay, so this is a very vague thing, you know.
<laughs> या।
Wellness भूमिका अपने में ही बहुत uh, बड़ी चीज़ है, मल्टी डाइवर्जन्स वाली चीज़ है।
हम्म, बड़ी चीज है एक तो। या। हम्म।
अगर हम इसे बहुत इजी वर्ड्स में समझने की कोशिश करें। वेलनेस भूमिका फिजिकल भी है, इमोशनल भी है, सोशल भी है, मेंटल भी है, यस, माइंडफुलनेस है, एंड स्लीप भी है, स्पिरिचुअल भी है, यस, एंड न्यूट्रिशन भी है।
मेंटल भी है, या स्पिरिचुअल। हम्म।
सो, ये सारे पार्ट्स आपके वेलनेस uh, का पार्ट है।
बिल्कुल।
अब अगर आप कह रहे हो वेलनेस uh, हम कैसे अचीव करें, हमें अपनी लाइफ में
तो तो ये बहुत बड़ा साइंस है, मुझे लगता है कि इसमें तो हमारे दो तीन दिन बीत जाएंगे।
<laughs> दो तीन दिन नहीं बीतेंगे, अगर भूमिका चाहोगे तो इसी मोमेंट से आप अपनी वेलनेस स्टार्ट कर सकते हो।
<laughs> ओ गॉड, ये ऐसा हो सकता है?
और यस,
चलिए स्टार्ट करें फिर।
बहुत छोटी छोटी चीज़ें वेलनेस की अगर आप देखोगे, वी हैव टू अंडरस्टैंड, कहते हैं जैसे अगर हम खुद को समझें, अगर हम सबसे पहले लेते हैं माइंडफुलनेस, ये भी एक वेलनेस का पार्ट है।
हम्म। जी। हम्म। पार्ट है।
आपको अपनी लाइफ में छोटे-छोटे चेंजेस करने होते हैं, उसका मतलब है कि आप वेलनेस की तरफ जा रहे हैं।
जी।
जैसे आप अपने अगर स्ट्रेस को मैनेज कर रहे हैं तो वो भी आपके वेलनेस का ही पार्ट है कि आप अपने वेलनेस पे काम कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म,
अब हम बात करेंगे, जैसे हम बात कर रहे थे सोशल इमोशनल माइंडफुलनेस, तो जैसे मैं कह रही हूँ कि हम माइंडफुलनेस पे बात करेंगे। माइंडफुलनेस आपको सिखाता है खुद पे फोकस करना, और जब आप खुद पे फोकस करते हो तो आप ऑटोमेटिकली अपने वेलनेस पे काम करते हो।
बिल्कुल।
जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लेके चलें कि माइंडफुलनेस पे हम लोग अपने आसपास की सराउंडिंग्स में जो देखते हैं, जो फील करते हैं, उस पे हम कैसे रिएक्ट करते हैं, तो उसको हम बैलेंस, बैलेंस कैसे करेंगे।
हम्म हम्म हम्म। जी।
अगर हम कहें मेडिटेशन से, सो आई थिंक जिस मेंटल स्टेट में आजकल हम लोग हैं, maximum people will not be able to meditate. I can't meditate with closed eyes, I am telling you this thing.
या
So मुझे लगता है जैसे ही मैं आंखें बंद करती हूँ वैसे ही uh, मेरा दिमाग और चीज़ें सोचना शुरू कर देता है।
सोचने लग जाता है, मेरे साथ भी चीज़ होती है।
यस, सो माइंडफुलनेस का मतलब है खुद की प्रॉब्लम्स पे फोकस करना ताकि हम उसके सॉल्यूशंस ढूंढ पाएँ।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
जैसे अभी हम थोड़ी देर पहले कुछ स्ट्रेस का कुछ बात कर रहे थे, अगर आप सिचुएशंस को समझना शुरू करोगे भूमिका, तो आप अपने आप समझना शुरू कर दोगे कि आपको किस सिचुएशन में क्या रिएक्ट करने से ज़्यादा स्ट्रेस होता है, तो आप उन मोमेंट्स को बेटर मैनेज करना शुरू कर दोगे।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
जैसे इट्स सेड कि हमें uh, दुख को होल्ड करने में बहुत मज़ा आता है, हमारी जॉय के मोमेंट्स तो आती जाती रहती है, हाँ, लेकिन हमें बहुत मज़ा आता है कि मैं दुखी हूँ, मेरे साथ ऐसा हो गया, मेरे साथ वैसा हो गया।
बिल्कुल। हाँ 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 हाँ। <laughs> उसको हम पकड़ के रखते हैं।
यस, वो हम पकड़ के रखते हैं, उसे हम जाने देना नहीं चाहते हैं, क्योंकि आज की डेट में अगर हम देखें तो सबको वैलिडेशन की आदत है और हम लोग कोई भी नई चीज़ें हर रोज़ नहीं करते हैं जिससे लोग हमें पहचानें या लोग हमारे में बात करें, तो we fall victim, you know, I would really prefer if I come to you and I am talking about myself, so मुझे लगेगा तुमने, डू यू सी मी, क्या तुम मुझे देख रहे हो, क्या मैं तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हूँ?
नहीं चाहते। हम्म। नहीं। hmm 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 <laughs>
और अगर मैं तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हूँ तो तुमने मेरे लिए अभी तक क्यों नहीं पूछा कि मुझे प्रॉब्लम था, मुझे कोई दुख था।
हम्म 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 हम्म।
So I want to feel victim to that part where yes, so I want you to validate my presence, I want you to make me feel कि मैं तुम्हारे आसपास हूँ और मैं तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट हूँ।
person, हाँ। हम्म hmm. या क्वीन लाइक ट्रीटमेंट मिलना चाहिए।
क्वीन लाइक ट्रीटमेंट मिलना चाहिए एंड uh, वही कि वैलिडेशन चाहिए कि मेरी प्रेजेंस आपके लिए मैटर करती है।
<laughs> या इम्पोर्टेंट है।
यस, इंपॉर्टेंट है।
हम्म
तो उस इम्पोर्टेंस के लिए हमें मज़ा आता है अपने दुखों को गाने का और उन्हें अपने पास रखने का। तो हमें ये फोकस करना है कि हमें अपने दुखों को बांध के नहीं रखना है, हमें अपने मेंटल स्ट्रेस पे काम करना है।
हम्म हम्म
These are small small steps what we can take. Coming on to your emotional part, जहाँ पे आप कनेक्टेड रह सकते हो अपने आसपास के पॉजिटिव लोगों से।
हम्म।
अ, वो चीज़ें जो आपको खुशी देती हैं, वो चीज़ें जो आपको हैप्पीनेस देती हैं, योर फैमिली, योर फ्रेंड्स, जो सोशल का भी पार्ट है।
बिल्कुल।
सोशल का पार्ट ही भूमिका ये है कि जहाँ पे हम अपने फ्रेंड्स और अपने रिलेटिव्स से कनेक्टेड रहें, so that is being social.
या Hmm
Emotional is where we feel connected to our close friends, close people. That gives us emotional boost up and that is again a part of wellness.
hmm. या
Mindfulness जैसे हमने डिस्कस किया, we have to be focused.
बताया। हम्म।
Talking about nutrition, तो हम एक ही दिन में अपनी सेहत ठीक नहीं कर सकते, अपनी बीमारियों को ठीक नहीं कर सकते, तो क्या करोगे?
ना। तो हम वेट करेंगे।
वेट नहीं करोगे। आप हर रोज़ ब्रेकफास्ट करते हो
<laughs> या डेली डेली अपने ऊपर काम करेंगे।
तो आप हर रोज़ अपनी उस प्लेट में न्यूट्रिशन पॉइंट ऑफ व्यू एक चीज़ ऐड करेंगे जो आपको धीरे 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 हेल्दी कर देगा। तो आप अपनी वेलनेस पे काम कर रहे हो ताकि आप बीमारियों से दूर रहो।
बिल्कुल। दूर रहो।
Yes, so that is how we can work on our wellness and it's a beautiful process what we can start off today and we have a healthier.
hmm. या hmm. Life ahead.
Yes, that is what exactly wellness is.
हम्म।
तो वेलनेस का मतलब ही है अपनी प्रिवेंशन पे काम करना। अगर जब हम अपनी प्रिवेंशन पे काम करते हैं तो हम हेल्दी रहते हैं। तो अगर हम अपनी मेंटल पे, फिजिकल पे, इन सारी हेल्थ पे काम करते हैं तो we have a better outcome, we have a better mental and physical outcome. That is what our motive is individually, you know, that is what we have to focus on.
बिल्कुल। या या hmm hmm hmm. या अच्छा मैम, एक कमाल की बात बताती हूँ, कैन आई शेयर?
Yeah, sure, sure.
या तो क- मेरे कुछ करीबी लोग हैं, मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो कि कहते हैं कि तुम you know तुम्हें मज़ा करना बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
तुम और तुम जिस दिन मज़े नहीं करोगे उस दिन you will die.
Okay.
तो मुझे लगता है कि <laughs> हम सभी मज़े करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम सबने खुद को थोड़ा थोड़ा रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है। कोई समाज का डर हो जाता है किसी को, किसी को ये होता है कि नहीं मुझे थोड़ा प्रैक्टिकल दिखना है। तो क्या मज़ा इज़ इम्पॉर्टेंट? क्या अगर मज़ा है तो हैप्पीनेस है ऑफ कोर्स, या फिर इट इज़ समथिंग कि टाइम वेस्ट है? आपको क्या लगता है?
भूमिका, सबसे पहले मैं आपसे समझना चाहूँगी इस मज़ा वर्ड का मीनिंग आपके लिए क्या है?
हम्म। मज़ा वर्ड का मीनिंग मेरे लिए ये है कि जो मैं करना चाहती हूँ मुझे वो करने की परमिशन मिले, और मैं अगर ऐसा मुझे लग रहा है कि मुझे बंद कमरे में होके नाचना है तो मैं नाचूं उस टाइम पर, वो मेरे लिए मज़ा है।
सो, uh, अगर भूमिका हम वेलनेस की बात कर रहे हैं तो वेलनेस में हम सबसे पहले क्या सिखा रहे हैं?
हम्म। जी।
See, we are not here to preach anybody. हम लोग यहाँ पे किसी को कुछ सिखाने के लिए नहीं आए हैं।
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं।
हम uh, जो बात आज कर रहे हैं वो प्रैक्टिकल वो बातें हैं जो आई थिंक सबके लिए आज की डेट में इम्पॉर्टेंट है।
या
और इससे पहले कि हम दूसरों को समझाएं या सिखाएं, हमें सबसे पहले अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना है।
बिल्कुल।
तो अगर हम दो ही आज वेलनेस और हेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं तो आप बात कर रहे हो मज़े की, जो चीज़ें आपको हैप्पीनेस देती है।
हम्म हम्म। हम्म। हैप्पीनेस देती है।
तो मेंटल हेल्थ क्या है? मेंटल हेल्थ यही तो है कि हमें खुद को खुश रखना है।
हाँ।
तो अगर आपकी हैप्पीनेस एक बंद कमरे में डांस करने में है, so what is the harm in that?
हम्म।
That is doing a physical activity plus that is keeping you healthy.
Hmm.
Indirectly you're doing a exercise, that is giving you happiness.
बिल्कुल। हाँ।
So अगर आपकी हैप्पीनेस, आपका मज़ा आपको हेल्दी रखता है, हाँ, आपको आपको वेलनेस देता है, and that keeps you away from stress, so that's that's good.
हाँ, मेरा मज़ा। <laughs> या
So where is it wrong?
हम्म।
It is not wrong.
तो वही तो चाहिए जीवन में, और क्या चाहिए?
यही आपको लाइफ में चाहिए।
या बिल्कुल।
सो सो, अगर आपकी छोटी छोटी चीज़ें, एक बुक पढ़ना, योगा करना, आ, हाँ, गाना गाना, <laughs> एक्सरसाइज करना या म्यूज़िक सुनना या आपके लिए अपना पर्सनल टाइम निकालना आपको खुशी देता है, so that is a part of your happiness.
हम्म। गाना गाना।
And the things what keep you happy are something which help you to be mentally healthy. जैसे मैं आपको पहले भी ये बता रही हूँ कि आपका जो मेंटल uh, वेलनेस है, वो मेंटल वेलनेस ही आपका आपका पूरा स्ट्रेस मैनेज करता है।
हम्म हम्म।
और अगर आपका स्ट्रेस मैनेज्ड होता है तो आपकी मैक्सिमम बीमारियां स्ट्रेस रिलेटेड हैं।
खत्म हो जाते हैं।
एंड हाँ, मतलब आप हाइपरटेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, अगर आप uh, कोई भी डिस्कशंस uh, करें डॉक्टर से या आप मेडिकल से रिलेटेड आप गूगल पे सर्च करें या पढ़ें तो you will actually come across कि आपके मेजरली जो कंसर्न्स हैं वो सारे स्ट्रेस रिलेटेड है।
हम्म।
सो, अगर आप स्ट्रेस एंग्जाइटी आप ये मैनेज करके चलेंगे तो you land up into a happy you.
Happy and peppy life.
Yes, and if you are happy you you are working on your wellness, you'll always be healthy, and that is what our motive is, right?
Yeah. Wow. When that day will come, I don't know. Like I'm waiting for that day.
So you need to start working uh, from today, and after this session you can sit with me and we we can start working on to your wellness first.
<laughs> Oh, thank you, ma'am.
Okay.
<laughs>
So that is what I think everybody needs to understand, that uh, how health and wellness are connected and uh, how wellness is important ताकि आपकी health maintain रहे।
Yes. Hmm. Yeah.
सो ये छोटी-छोटी चीज़ें जब हम लाइफ में समझ जाते हैं, सो हम अपनी लाइफ को बेटर uh, कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म,
हम अपने लाइफस्टाइल को जब मैनेज करना शुरू कर देते हैं तो उस वक्त हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर हो जाती है।
बढ़ जाती है। हम्म। जी।
और आजकल के जो हमारा स्ट्रेसफुल लाइफस्टाइल है उसमें आई थिंक wellness पे काम करना बहुत ज़रूरी है।
ज़रूरी है।
और जैसे कोविड ने हमें ये सिखाया, क्योंकि पहले लोग कोविड से पहले people were aware but not so aware, but I think Covid के उन दो सालों ने लोगों को बहुत अवेयर कर दिया and people have started working on to their wellness, they have started working on to uh, how to take care of themselves, they've started loving themselves.
हम्म हम्म हम्म, बहुत कुछ दिया, बहुत कुछ सिखाया। या या exactly. Hmm. Loving self, yeah.
Yes, so that is called self love. So self love is always good.
<laughs> Okay ma'am, तो मुझे एक एग्जांपल यहाँ पे याद आ रहा है फिर से, Can I share?
Hmm, sure. Yeah, yeah, sure.
<laughs> तो last year I was in depression कुछ कारणों से, तो उसके बाद से फिर मेरा ध्यान स्पिरिचुअलिज्म की ओर चला गया।
Hmm. Okay.
मुझे दुनिया ऐसी लगने लगी कि शून्य है, एवरीथिंग इज ज़ीरो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सब सब मतलब ये ये सब कुछ दिखावा है, रियल तो यूनिवर्स है, बाकी तो कुछ है ही नहीं।
Hmm.
तो ऐसा ऐसा होने लग गया। तो मुझे चीज़ों से लगाव जो था, जो अटैचमेंट थी, जो होता है ना कि मेरा है, मेरी सीट है, मेरा ये मेरा वो, वो ख़त्म होने लग गया। तो इसके बारे में मतलब मैं डीप जाना चाहती हूँ और भी ज़्यादा, तो ये हमारी wellness को और भी ज़्यादा कैसे सपोर्ट करता है, मुझे ये जानना है।
Hmm. Uh, Bhumika, spiritual again, being spiritual is always good.
या
Uh, जैसे uh, एक एज के बाद लोग डिसाइड करते हैं कि अब तो बस दुनियादारी हो गई and let's be connected with that super power, you know.
<laughs>
So आपकी बहुत यंग एज में आपको ये लगा, there was some incidents in your life when you landed up into where you felt कि बीइंग स्पिरिचुअल और being connected with that one supreme power is जो आपको एक सही रास्ता दिखा सकता है।
यंग एज में हो गया। या या hmm बिल्कुल।
ऐसा होना गलत कभी भी नहीं है।
नहीं।
स्पिरिचुअल होना is always nice, you are connected because finally या लास्टली वो सुप्रीम पावर ही है जो सब कुछ चला रहा है।
good. hmm. बिल्कुल।
This is even what we believe even in wellness and even as human.
hmm. या या
So yes, it's always good and ये आपको हील करने में मतलब it it supports you in the healing and it makes you mentally much stronger.
Much strong या।
So uh, ये एक बहुत लंबा टॉपिक है जिसमें हम लोग डिटैचमेंट और अटैचमेंट पे बात करते हैं।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
वो we can even discuss some next time also.
हाँ, हाँ,
जब कहा जाता है कि uh, जब हम ये समझना शुरू कर दें कि हर चीज़ टेम्प्रेरी है, सो, वो मोमेंट हमें एक्चुअली लाइफ का हैप्पीनेस को रियलाइज़ कराता है।
हाँ, बिल्कुल।
सो, लाइफ में यस हर चीज़ टेम्प्रेरी ही है। जब हम ये समझ जाएँगे तो शायद हम ज़्यादा खुश रहना शुरू कर देंगे।
यस।
और अटैचमेंट और डिटैचमेंट हमेशा होनी चाहिए।
हम्म।
So and again I am saying we can talk about, it's a very elaborate yes topic where you learn about the attachment and detachments, where you are attached but you have to learn to be detached.
Later, yeah, yeah. Hmm. Detach very soon, मतलब बहुत जल्दी उससे डिटैच भी होना आना चाहिए।
Yes, एंड जैसे आप डिप्रेशन की बात कर रहे हो तो इसमें मैं ऐड करना चाहूँगी भूमिका, जैसे डिप्रेशन का एक वे आउट क्या है, है ना।
हम्म।
सो, इस वे आउट का मतलब है आप अपने डिप्रेशन से कैसे बाहर निकल सकते हो या आपको खुद को समझना है कि आपको क्या-क्या प्रॉब्लम है।
बिल्कुल।
तो अगर आप देखोगे कि depression is all about when you have something in your mind, when you are not able to speak.
या।
तो इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि काउंसलर्स और थेरेपिस्ट जो हैं available, please go and talk to them.
hmm, hmm, Ji.
अगर आप देखोगे, मान लीजिए मेरे एक चोट लग गई और आप डॉक्टर के पास गए, क्या डॉक्टर ने चोट ठीक कर दी?
हम्म। हम्म, नहीं।
नहीं ना। डॉक्टर ने क्या किया, अगर आपका वूंड बड़ा है, ज़ख्म बड़ा है, तो उसको स्टिच कर दिया और आपको साथ में एंटीबायोटिक दे दिया खाने के लिए और लगाने के लिए।
हम्म। हाँ।
डॉक्टर ने क्या किया
जख्म भरने की दवा दे दी।
और ऐसा एटमॉस्फेयर बना दिया कि ये हील हो जाए, खाने का, लगाने का और साथ में उसको स्टिच भी कर दिया।
हाँ।
अगर आपको कभी डिप्रेशन होता है, you need to talk.
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आप बात करते हो, उस थेरेपी में थेरेपिस्ट और कुछ नहीं करता है, एक माहौल बना देता है कि आप खुद को हील कर पाओ।
बिल्कुल।
तो आप ये फिर से अगर हम वही बात करें कि ऑल माइंड गेम है, तो भूमिका, अ, अगर थेरेपिस्ट ने वो माहौल बनाया तो उसने आपको हील नहीं किया, आपने खुद को ही हील किया।
हम्म। जी।
सो हम खुद सबसे बड़े हीलर हैं खुद के।
बिल्कुल।
तो जिस दिन हम ये बात समझ जाएँगे, तो यही रीज़न है जब लोग स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट करते हैं, जो आपने मेरे से पूछा, ये चीज़ समझ आती है।
हाँ, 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 हाँ। तभी उनको ये चीज़ समझ में आती है। यस। या।
प्लस स्पिरिचुअल जब आप हो जाते हो, आप डिटैच होना शुरू हो जाते हो, और जब आप डिटैच होना शुरू हो जाते हो, आप एक तरफ फोकस करना शुरू कर देते हो, उस फोकस के कारण आप खुद को हील करना शुरू कर देते हो, आपका माइंड रिलैक्स होना शुरू हो जाता है and you start coming out of that stress and depression the way you came out of your stress and depression.
हम्म, हम्म, हम्म। या। hmm. Absolutely correct.
और ये सिम्टम्स हम अपनी बॉडी में देख सकते हैं। अ, अगर हम बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और हम नहीं बोल पा रहे हैं या हम किसी को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं तो हमारी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स होना शुरू हो जाते हैं।
अच्छा, ये कारण है क्या? मुझे लगा कि नींद ना आने से <laughs> डार्क सर्कल्स हो जाते हैं।
नींद ना आना एक रीज़न है, बट अगर स्ट्रेस और डिप्रेशन को आप कैटेगराइज करके चलो तो ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिससे you can do, uh, the validation of yourself, you know, you can realise for yourself.
<laughs> जी जी जी।
अगर आप, uh, नहीं बोल पा रहे हो, अगर आप, uh, आपके मन में बहुत सारी चीज़ें हैं तो आप and you are thinking too much, so that will start coming as your, uh, dark circles.
हम्म हम्म hmm hmm, hmm, या
और अगर आप बहुत सोच रहे हो लेकिन आप वो बातें बोल नहीं पा रहे हो, you are not able to actually communicate, then you start having the thyroid issues.
ठीक, या oh God, तभी होता है ये थाई थायराइड तब होता है।
Okay, that is also related to depression. I mean mental and mental health and, uh, आपकी हेल्थ कैसे कनेक्टेड है।
अच्छा, या या हम्म हम्म रिलेक्ट रिलेटेड है, yes.
Yes, it's correlated. And when you talk about जब आपके ऊपर कुछ ऐसा बर्डन है जो आप ना निभा पा रहे हो और ना ही उसे हटा पा रहे हो, तो आपके अपर बैक पेन्स रहना शुरू हो जाती है।
हटा पा रहे हो।
आपका upper backs will have spasm, you will have back aches, you will have pain.
O M G.
So ये सारी चीज़ें हैं जो आप खुद अपने लिए भी वैलिडेट करके, रियलाइज करके इन चीज़ों पे काम कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल। Wow ma'am, great session, great session ever अभी तक का मुझे लगता है। और वाकई में मुझे लगता है कि everybody is in the need of love. एक वैलिडेशन भी चाहिए होता है, प्यार भी चाहिए होती है, मोहब्बत भी चाहिए होती है, और चाहिए होता है कि हमें कोई सुने। आ, जैसे हम हैं, हम चाहते हैं कि दुनिया वैसी ही हो।
Yes,
ये वाली बात होती है कि अगर मैं प्योर हूँ, मैं इमोशनल हूँ, मैं अच्छी हूँ, तो मुझे लगता है कि हर एक व्यक्ति वैसा ही है और मैं हर किसी में वो चीज़ खोजती हूँ। फिर जब मुझे वो चीज़ नहीं मिलती तो I started in going to anxiety या डिप्रेशन।
you will start getting stress. Yes, then you land up into depression.
ऐसा नहीं हुआ, मुझे लगा था ये ऐसा है लेकिन ये तो ऐसा था ही नहीं, ये क्या हो गया, ओ एम जी, भगवान मुझे बचा लो।
<laughs> था ही नहीं। Yes.
<laughs> ये सब चीज़ें तब आनी शुरू हो जाती हैं। तो मुझे लगता है कि इन चीज़ों पे हम खुद ही ओवरकम कर सकते हैं।
Yes.
और ये बात बहुत बाद में समझ में आती है कि जब आप खुद में उतरते हैं, खुद से बातें करते हैं, तो ये बात चलती है पता कि नहीं, जो हमको सबसे अधिक प्यार करने वाला है वो हम खुद ही है, ना कि कोई और है।
सो सेल्फ लव से ऊपर आपका, अ, कुछ और नहीं है।
या नहीं है,
तो कहते हैं कि जब तक हम खुद को प्यार ना करें तो हम दूसरों को कैसे प्यार देंगे। जो हमारे पास है हम वही बांट सकते हैं।
प्यार करेंगे। हम्म।
अ, अगर मेरे पास नफ़रत है तो मैं कुछ हद तक नफ़रत ही बांटूंगी, मेरे पास इरिटेशन है तो मैं इरिटेशन ही दिखाऊंगी, और अगर मेरे में संयम या प्यार है तो मैं संयम और प्यार ही बांटूंगी।
इरिटेशन नहीं बांटूंगी, या हम्म। यस।
तो this is why self love as A wellness coach, I will always say to everybody, work on yourself, love yourself, and self love is yes the most important, because मैं चाहूँगी कि मैं सब में खुशियाँ और प्यार ही बांटूँ।
या बिल्कुल।
सो, जैसे कि, uh, हम लोग अभी तक यही डिस्कशंस करते आए हैं। And yes, you have many, uh, questions related to your mental health, and yes, we'll talk about that in the next sessions, because again mental health and, uh, relationships are a very big topics, so we can always talk about that, right?
hmm. या big topic, या वास्ट। Okay, तो मुझे लगता है कि आज का सेशन काफ़ी मज़ेदार रहा और बहुत कुछ हमने जाना मैम से, बहुत कुछ बातें हमें पता चली। इसी प्रकार से हम अन्य बातें भी जानेंगे, मेंटल में और उतरेंगे, मुझे क्योंकि स्पेशली जानना है, और स्पिरिचुअल, वाह, दोनों चीज़ें अगर ये चल गई पता तो इंसान को कुछ और चाहिए ही नहीं आई गेस फिर, है ना। तो इस बारे में हम आगे जानेंगे और तब तक के लिए tata, bye bye, stay tuned, have a happy and healthy and blessed life. और आप अपने हीलर, अपने प्यार आप खुद ही हैं, तो किसी और की नज़रों में वैलिडेशन सीख करने की गलती मेरी तरह ना करें। <laughs> Bye bye, thank you.
Thank you.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।